Katihar में NF railway की स्काउट एंड गाइड की जिला रैली में बच्चों ने सीखा जीवन के साहसिक गतिविधियों के गुर। रेल DPO एके अदलखा ने दीप जलाकर कार्यक्रम की शुरुआत की। दरअसल स्क्रीन पर चल रही ये तस्वीर Katihar के रेलवे सीनियर इंस्टीट्यूट की है, जहां भारत स्काउट एंड गाइड की ओर से 3 दिवसीय जिला रैली का आयोजन किया गया है। इस मौके पर ग्रुप लीडर जयप्रकाश कुमार सिंह ने बताया कि ये तीसरी जिला रैली है। इस रैली के माध्यम से बच्चों को घर परिवार से दूर रहकर कैसे कैंप करते हैं, कैसे अपने सामान की देखरेख करते हैं, इस बात के गुर सिखाए गए। इस दौरान बच्चे टेंट में रहकर अपना समय गुजारेंगे। वहीं ग्रुप लीडर ने आगे बताया कि इस कार्यक्रम में बच्चों को विपदा के समय यदि जंगल में भी कैंप करना पड़े तो उसके गुर बताए गए हैं।
ये थर्ड डिस्ट्रिक्ट रैली है जो कि भारत स्काउट एंड गाइड के द्वारा आयोजित की गई है। इसमें बच्चों का सर्वांगीण विकास, Capping, इसमें बच्चे अपने घर से परिवार से दूर रह के कैसे कैंप करते हैं, वो कैसे अपना देख रेख कर सकते हैं अपने सामानों का, और कैसे वो बिना बर्तन के खाना बनाएंगे, बांस के द्वारा गजट बनाएंगे, पायनियरिंग बनाएंगे, गेट बनाएंगे और टेंट में रहकर ये पूरा कैंप वो 4 दिन बिताएंगे। इस कार्यक्रम में हमारे DRM sir और ADRM sir का सहयोग मिला, जिसके कारण ये कैंप आगे संचालित है। हमारे district commissioner Sumit Kumar sir और APO Anjani Kumar sir के द्वारा भी हम लोग को बहुत सपोर्ट मिला और ये कैंप हम लोगों ने सक्सेस किया। सक्सेस करने की ओर अग्रसर हैं। आज ये हमारे सीनियर DPO sir और APO sir और ACM sir के द्वारा, जो कि हमारे डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर भी हैं, उनके द्वारा कैंप का ओपन किया गया और ये कैंप ओपन के बाद कुछ सांस्कृतिक कार्यक्रम हुए हैं। और आज जो है संध्या 6 बजे बच्चों का फोक डांस कंपटीशन स्टार्ट होगा, जो कि आज का पहला कंपटीशन है। और कल सुबह से फिर कंटिन्यू ये वर्क चलेगा, रात 10 बजे तक का टोटल एक्टिविटी होता है प्रत्येक दिन का। इसमें बच्चे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं और अपना विकास करते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि छोटे छोटे बच्चे भी हैं जो अपने घर से, अपने पापा मम्मी से दूर रहकर एक यूनिटी के साथ, एक बच्चे के टोली के साथ अपना यहाँ पर कैंप करते हैं। मतलब जंगल में अगर कोई हम लोग Capping में जाते हैं, वो सब प्रक्रियाएं जो होती हैं वो सभी इसमें बताई जाती है।
बच्चों के विकास, उन्हें देश और समाज सेवा के लिए प्रेरित करने समेत आदर्श नागरिक बनने के मकसद से 7 नवंबर 1950 में भारत स्काउट एंड गाइड की शुरुआत की गई थी। तब से देश के हर इलाके के शिक्षण संस्थानों, रेलवे और अन्य जगहों पर बच्चों को कई कार्यक्रमों के जरिए जागरूक किया जाता है और बेहतर कल के बारे में बताया जाता है। Katihar में आयोजित स्काउट एंड गाइड की जिला रैली का आयोजन बच्चों के सर्वांगीण विकास में मील का पत्थर साबित होगा। Punjab Kesari टीवी के लिए Katihar से रजनीश कुमार की रिपोर्ट।